खुशी बेटा,
हाँ? क्या बात है, तुम परेशान लग रहे हो?
नहीं, अब मैं कहाँ परेशान हूँ। ये आपके हाथ में क्या है?
वो तुम्हारे ड्राई क्लीन के कपड़े हैं, लो तुम ही रख दो।
ठीक है।
ये तो मर चुकी है, इसलिए इसे कोई और देख नहीं पा रहा था। मरे हुए लोगों को तो मैं ही देख सकती हूँ ना।
खुश रहो।
मैं जानता हूं कि दुर्गा को आपने अपनी बहू की तरह नहीं बल्कि बेटी की तरह प्यार किया है। मैं ये भी जानता हूं कि ऐसे मौके पर हर माँ बाप के मन में यही चिंता होती है कि उसकी बेटी ने जिसको अपना जीवन साथी चुना है, क्या वो उसके साथ खुश रहेगी, क्या उसका चुनाव सही है। अब जाहिर सी बात है कि ये सब चिंताएं, ये सब विचार आपके मन में भी आ रहे होंगे, तो ये मेरा फर्ज बनता है कि सबसे पहले आपकी ये सारी चिंताएं दूर कर दूं। मैं आप सबको सबसे पहले ये बताना चाहता हूं कि मैं दुर्गा की बेस्ट चॉइस नहीं हूं। बेस्ट चॉइस तो वो है। मैं आर्यन का मुकाबला तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आपसे वादा करता हूं कि कोशिश ज़रूर करूंगा। मैं आपसे ये भी वादा करता हूं कि आपका दामाद नहीं बल्कि आपका बेटा बनने की कोशिश करूंगा।
बेटा, तुम्हारी ये बात सुनकर मेरे मन की सारी चिंताएं दूर हो गई हैं। हम हमेशा यही चाहते थे कि दुर्गा जो भी फैसला ले अपने दिल का फैसला ले। अब हमें तुम्हारी और दुर्गा की शादी का बेसब्री से इंतजार रहेगा, लेकिन उससे पहले हमारी एक शर्त है।
शर्त यह है कि कन्यादान हम करेंगे।
आओ।
तुम अपने फैसले से खुश तो हो ना?
हाँ।
देखो दुर्गा, मैं तुमसे पहले भी कह चुका हूं, मैं तुमसे तुम्हारी वो दुनिया नहीं छीनना चाहता जो तुमने अपने आसपास बना रखी है, क्योंकि मैं जानता हूं उससे तुम्हारी भावनाएं जुड़ी हुई हैं, यादें जुड़ी हुई हैं। उस दुनिया का तुम्हारी जिंदगी में एक महत्व है। मैं तुम्हारी उस दुनिया का हिस्सा बनना चाहता हूं जहां पर सिर्फ हम तीनों हों।
तीन? मगर हम तो चार हैं।
श्रद्धा, तिमिर और हम दोनों। हम दोनों एक ही है ना?
एक दिन आर्यन ने भी यही कहा था और कहा था वो हमेशा मेरे साथ रहेंगे, मगर चले गए।
मैं तुम्हें कभी छोड़ के नहीं जाऊंगा, मैं तुमसे वादा करता हूं।
वो क्यों मुझे बार बार कह रही थी कि माहिर की जिंदगी खतरे में है? मुझे वो खतरा कहीं दिखाई क्यों नहीं देता? कहते हैं बच्चे पर जरा सी भी तकलीफ आए तो माँ के दिल को पहले खबर हो जाती है, पर मुझे ऐसा क्यों नहीं लग रहा?
वो इसलिए क्योंकि तुम माहिर की मां नहीं हो।
वो औरत झूठ नहीं बोल सकती, क्योंकि मरकर कोई झूठ नहीं बोलता। वो कहती है कि माहिर के दुश्मन बहुत ताकतवर है और वो हाथ धोकर माहिर के पीछे पड़े हैं। कौन है वो लोग?
आपका काम हो गया, बधाई हो गुरु माँ।
अब हम अपनी मंजिल के बहुत करीब पहुंच गए हैं। एक बात तो माननी पड़ेगी, तुमने अपना काम बहुत जिम्मेदारी से निभाया और काफी जल्दी भी। <laughs> सोचा भी नहीं था कि तुम अपना ये काम इतनी जल्दी पूरा कर पाओगे।
पहले पहले मैं थोड़ा घबरा गया था, लगा कि ये पूरा काम कैसे कर पाऊंगा, और वो भी दुर्गा जैसी गंभीर और भावुक लड़की को अपने बस में करना, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। <laughs> लेकिन बाद में ज्यादा मुश्किल नहीं पड़ी, बस कुछ सहानुभूति भरे शब्द, भावुक सी बातें और काम हो गया। मैंने उसे एक कहानी सुनाई, एक झूठी कहानी कि मेरी बीवी और बच्ची दोनों की मौत हो गई है। <laughs> और कहानी काम कर गई। हाँ, मैं एक बात समझ गया हूं कि अगर एक औरत की भावनाओं को छू लिया जाए ना, तो उसके दिल के करीब पहुंचना बहुत आसान हो जाता है। कैसा लगा आपको आइडिया?
लेकिन वो आइडिया मैंने तुम्हें दिया था। आज तक तुमने जो कुछ भी किया मेरी सोच के मुताबिक किया, और आगे जो कुछ भी करोगे मेरे कहने के मुताबिक करोगे।
वो तो होगा ही, लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई, मेरा परिवार का हिस्सा बनना जरूरी क्यों है? मैं समझ सकता हूं कि ऐसा करके तिमिर के पास पहुंचना काफी आसान हो जाएगा, लेकिन इससे और क्या मदद मिलेगी? I mean, शादी के बाद और क्या होगा?
सीधी सी बात है, तुम दोनों की शादी हो जाएगी, फिर किसी नवविवाहित जोड़े की तरह तुम दोनों हनीमून पर चले जाओगे, और फिर वही होगा जो मैं चाहूंगी। तुम्हारी कार का एक्सीडेंट हो जाएगा, बहुत बुरा एक्सीडेंट।
क्या आपका कहने का मतलब है कि हम दोनों?
नहीं, दुर्गा, सिर्फ दुर्गा की मौत होगी, और उसकी मौत से ही हमारे अच्छे समय की शुरुआत होगी।
दुर्गा की मौत? मुझे आपकी बात बिल्कुल समझ में नहीं आ रही।
जब आर्यन की मौत हुई थी तब बच्चे किसके साथ थे? श्रद्धा और तिमीर।
दुर्गा के साथ।
और दुर्गा की मौत के बाद बच्चे किसकी जिम्मेदारी माने जाएंगे?
बाप की। मतलब मैं।
तुम दुर्गा की मौत के गम में डूबे इस शहर से दूर जाने का फैसला करोगे, अपने छोटे छोटे बच्चों को साथ लेकर, और फिर तुम तिमीर को लेकर सीधा मेरे पास आओगे। समझ गए ना?
आप हमारे काम से खुश तो है ना? इसका ये मतलब है कि आप हमसे खुश हैं। हमने हमारा काम बखूबी निभाया है, है ना?
पर एक काम अभी भी बाकी है।
मैं जानती हूँ मैं माहिर का अंत करने में असफल रही हूँ। तिमिर तो इस बात से बहुत नाराज होगा, पर मैं क्या करूं?
जोयापा, मैं आपसे कुछ पूछना चाहती हूँ। वो परसों रात को आप और माहिर घर में दोनों ही थे और मैं ध्रुव के साथ पार्टी गई थी ना, उस दिन घर में कुछ हुआ था।
क्यों, तुम ऐसा क्यों पूछ रही हो?
वो जब मैं घर में वापस आई थी तब आप जाग रही थी ना,
खुशी, मैंने तुम्हें बताया तो था, मैं पानी पीने गई थी और गिर गई थी।
लेकिन सुबह जब मैं उठकर कुछ ढूंढ रही थी, मैंने ड्रॉअर खोला तो उसमें सारी चीज़ें बिखरी हुई थी और हाँ, मैंने एक फ्लावर वेज भी टूटी हुई पाई, तो बस मुझे थोड़ी चिंता हो रही थी।
खुशी, कहीं तुम्हें ये तो नहीं लग रहा कि मैंने?
नहीं नहीं जोया आपा, मैं तो इस बात से घबरा रही थी कि आप सोए हुए हो और उस वक्त घर में कोई भी आ गया होगा जिसने ये सब।
अरे यहाँ कोई क्यों आएगा? और वो ड्रॉर वाली बात, वो तो नौकरों का काम होगा। तुम्हें तो पता ही है ना आजकल के नौकर कितने लापरवाह होते हैं। खुशी, तुम्हारी तो आदत बन गई है छोटी छोटी बातों को लेकर फिक्र करने की।
नहीं जोया आपा, बात आदत की नहीं है, मेरे फिक्र के पीछे एक वजह है। लेकिन प्लीज जोया आपा, आप मन्ना को इसके बारे में कुछ न बताइए, वरना वो टेंशन में आ जाएगी। मैं माहिर के बारे में कुछ जानती हूँ। एक औरत है जो मुझे बार बार मिलती है, वही जो मुझे उस महिला आश्रम में मिली थी, और वो बार बार मुझसे एक ही बात कहती रहती है कि बचाओ माहिर को, बचाओ, माहिर की जान खतरे में है। बस जब भी मैं उस औरत के बारे में सोचती हूँ ना, तो मेरा मन घबरा उठता है।
अरे छोड़ो ना खुशी, तुम भी क्या एक पागल औरत की बातों में फंसकर बैठी हो, छोड़ो।
लगता है कुछ तो बात है जो वो जानती है।
कुछ तो वो जानती है, उसकी बात सच है। पता लगाना ही पड़ेगा कि वो कौन है। वो हमारे लिए खतरा साबित हो सकती है। खुशी, एक काम करते हैं, अगली बार उस औरत से मिलने मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। उसे मैं पूछती हूँ, समझाती हूँ क्यों तुम्हें वो बार बार परेशान कर रही है, क्या जानती है वो माहिर के बारे में, मैं भी तो जानूं।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि वो औरत अपनी मर्जी से आती है और अपनी मर्जी से चली जाती है।
तो ठीक है, उसे पकड़ो और मेरे पास ले आओ।
ऐसा नहीं हो पाएगा।
क्यों, उसे डरती हो?
बात डरने की नहीं है जोया आपा,
फिर क्यों नहीं मुझसे मिलवा सकती?
क्योंकि वो मर चुकी है, वो इस दुनिया में नहीं है।
अरे पर तुम्ही ने तो कहा था कि।
हाँ, मुझे उसकी आत्मा दिखाई देती है।
ये वही मिसेस पिंटो है जिसे तिमीर ने खत्म कर दिया था। उसी को मोहरा बनाकर तिमीर के घर के अंदर घुसने की चाल मैंने चली थी, लेकिन अब वही औरत हमें दूसरे तरीके से तंग करने लगी है।
हाँ गुरु माँ, और इसी औरत की वजह से खुशी हर समय चौकन्नी रहती है।
परेशान मत हो माँ, हवाओं के बहने का रुख बदल गया है। अब हमारी जीत का दौर शुरू हो ही गया है। जैसे दुर्गा के साथ ऋत्विक की शादी के लिए मनाना।
ओह, तो ये है आपका हुक्म का इक्का जिसे आपने छुपा कर रखा था।
उमा, बहुत से पत्ते हैं मेरे पास जिन पर मैं अपना खेल खेलती हूँ। यूं समझ लो ये राजा है, जल्दी रानी के साथ इसकी शादी होने वाली है। इक्का तो मैंने अभी तक खोला ही नहीं, छुपा कर रखा है सही मौके के लिए। राजा को रानी के करीब लाना था, शादी तक बात पहुंचानी थी ताकि तिमीर हमारे पास जल्द से जल्द आ सके।
पर गुरु माँ, ये काम तो मैं भी कर सकती थी। तिमीर को आपके पास मैं भी ला सकती थी। वो दुर्गा थी जो बार बार बीच में आती थी बस।
दुर्गा तो आज भी वही है, लेकिन उस अड़चन को दूर करने का रास्ता निकाल लिया मैंने।
समय से पहले जीत की जश्न मनाना नादानी कहते हैं। अभी वक्त है ऋत्विक, देखेंगे तुम्हारा रास्ता कामयाब होता है या नहीं।
उसके बारे में आप चिंता मत कीजिए उमा जी। जब कदम आगे बढ़ा ही लिए तो ज्यादा रास्ता बचा ही कहाँ है। दो चार कदम की दूरी है, वो भी तय हो जाएगी।
ये तो वक्त ही बताएगा।
अरे तुम्हारी सांस क्यों फूल रही है? कहीं से दौड़ कर आ रहे हो?
हाँ, अच्छा हुआ दौड़ के चला आया, वरना तुमसे बात नहीं हो पाती।
कहाँ थे तुम? हाँ, हॉस्पिटल फोन किया तो पता चला कि तुम वहाँ आए नहीं, और तुम्हारा सेल ट्राई कर रही हूँ, लग ही नहीं रहा है।
हाँ, एक इम्पोर्टेंट काम था, उसी के लिए गया था।
इम्पोर्टेंट काम? कैसा काम?
अनाथ आश्रम गया था। जाता हूँ ना हफ्ते में एक बार, बच्चों का इलाज करवाता हूँ मैं। बेचारे अनाथ है ना।
अच्छा, अरे ये तो बहुत नेक काम कर रहे हो तुम। मैं नहीं जानती थी कि तुम अनाथ आश्रम।
दुर्गा, ऐसी बहुत सी बातें हैं जो तुम मेरे बारे में नहीं जानती।
हाँ, मगर धीरे धीरे सब कुछ जान जाऊंगी। शादी के बाद तो मेरे पास वक्त ही वक्त होगा तुम्हें जानने के लिए।
और अगर वक्त ना मिला तो?
क्यों? मैं समझी नहीं, क्या मतलब?
शादी के बाद हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश होंगे और अपनी खुशियों के सिवाय और किसी काम का वक्त ही नहीं मिलेगा।
ऋत्विक, तुम भी ना, कितनी बातें बनानी आती है तुम्हें।
हाँ, वो तो आती है, और तुम मेरी बात मान भी जाती हो, क्योंकि मैं जो कहता हूं सच कहता हूं, दिल से कहता हूं। दुर्गा, मेरी बात पे विश्वास कर रही हो ना?
हाँ। अच्छा चलो, ये बताओ, अनाथ आश्रम में तुम्हारा दिन कैसा रहा? काम कैसा चल रहा है?
Good, very good. अभी तक तो मैं अपने काम में सफल हो रहा हूं, लेकिन अभी एक बहुत ही मुश्किल केस आ गया है। लेकिन मुझे मालूम है मैं इस केस में भी सफल होऊंगा।
हाँ, मैं जानती हूँ, और मैं दुआ करती हूँ कि तुम सफल हो जाओ उस काम में। चलो बाय।
बाय। बेवकूफ औरत नहीं जानती कि अपनी जिंदगी खत्म करने के लिए सफलता की दुआएं दे रही है।